हलो दोस्तों स्वागता आप सभी का हमारे उनलाइन चनल अराध्या अरेस अकेडमी में दोस्तों राजस्तान पटवार बरती परिक्षा, राजस्तान रेट बरती परिक्षा और राजस्तान पुलिस कॉंस्टेबल बरती परिक्षा के लिए राजस्तान जोग्रोफिक की दोस्तों कलास से स्टार्ट की गी थी जिसमें अपनी दोस्तों छे कलास है वो कम्प्लीट हो चुकी है आज इसमें सात्वे नंबर की कलास है दोस्तों छटी कलास में अपने सुस्क एवं अर्दसुस कमरुस्तल के बारे में पढ़ा था आज अप और शेर जरूर करें तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास अरावली परवत माला ये दोस्तों कितने परतिसत भाग पे फैली हुई है तो आप सभी को पता है कि 9 परतिसत भाग पे तो ये फैली हुई है और 10 परतिसत इसमें जन सिंक्या निवास करती है इसमें प इसकी तुलना है वो उत्री अमेरिका के अलपेसियन परवत से की जाती है अरावली परवत की जो तुलना है वो किस से की जाती है तो उत्री अमेरिका का एक परवत है जिसका नाम है अलपेसियन उस परवत से दोस्तो अरावली परवत माला की तुलना की जाती है दोस्तो बहरत में दक्षिन से उत्तर की ओर गुजरात, राजस्तान, हरियाना, दिल्ली में फैली परवत स्रंकला को अरावली परवत स्रंकला के नाम से जानते हैं अब आप सभी को पता चल गया होगा कि बाहरत में जो अरावली परवत्माला है वो कितने राज्यों में फैली हुई है तो दोस्तो चार राज्यों में फैली हुई है अरावली परवस्रनी गुजरात, राजस्तान, हरियाना और दिल्ली ठीक है ये चार राज़ों में फैली हुई है अरावली परवत माला इसका जो निर्मान काल है दोस्तों निर्मान काल के अगर अगर आपन बात करें तो अरावली परवत का जो निर्मान काल है वो प्री केंब्रियन ठीक है Cambrian है पिरी Cambrian काल में हुआ था दोस्तो इसका निर्मान अरावली का निर्मान और ये दोस्तो गोडवाना लेंड का भाग है मैंने आपको पहले बताया था शुरू में ये अरावली है ये गोडवाना लेंड का भाग है देखो अरावली के अगर अगर अपन विस्तार की बात करें तो इसकी कुल लंबाई है वो 692 किलोमेटर है भारत में टोटल इसकी लंबाई है वो कितनी है 692 किलोमेटर राजस्तान के अगर अगर अपन बात करें और राजस्थान में अगर अरावली की लंबाई की बात करें, टोटल लंबाई कितनी है, 692 किलोमेटर और राजस्थान में कितनी है, तो 550 किलोमेटर लंबाई है राजस्थान में, जो कुल अरावली का 80% भाग है, वो है राजस्थान में, ठीक है, राजस्थान में कितने पर अरावली की कुल लंबाई कितनी है? 692 किलो मिटर, कितने राजय में फैली हुई है? तो 4 राजय में फैली हुई है, राजस्तान में अरावली की लंबाई कितनी है? तो 550 किलो मिटर है, 80% भाग है वो राजस्तान में है अरावली का, इसकी ओसत उचाई की अगर आपन बात करे तो ओसत उचाई है इसकी 930 मिटर है ये अरावली की ओसत उचाई है याद रखना दोस्तों ठीक है अब देखो अरावली एक प्राचींतम वलीत वै अवसिष्ट परवत माला है अरावली एक प्राचींतम वलीत वै अवसिष्ट परवत माला है अरावली में पाई जाने वाली प्रमुक चटाने क्वाट जाईट ग्रेनाइट और निस ये दोस्तों जो चटाने है ये अरावली में पाई जाने वाली जो प्रमुक चटाने है उनके नाम है दुबार देखो कि अरावली एक प्राचींतम वलित वे अवसिष्ट परवतमाला है और इसमें पाई जाने वाले परमुक चटाने हैं क्वाटजाइट, ग्रेनाइट और निश याद रखना अरावली धारवाड परकार की चटानों से बनी है, अरावली को अध्यन की दरश्टी से तीन भागों में बाटा गया है, अरावली है उसको तीन भागों में बाटा गया है, उत्री अरावली, मद्य अरावली और दक्सनी अरावली, ठीक है, तीन भागों में बाटा गया है अ अब अपन देखते हैं कैसे बाटा गया है, ठीक है, तो ये देखो, ये राजस्तान के अंदर जो धक्सिनी अरावली है, ये है, दक्सिनी अरावली, मद्दे अरावली, ये है, और उत्री अरावली है, वो ये है, ये अरावली को तीन वागों में बाट दिया है राजस्तान म अब देखो सबसे पहले अपन बात करते हैं दक्षिनी अरावली के अगर अगर अपन बात करें तो दोस्तो देखो इसमें दोस्तो शिरोई से यह है प्रारभ होती है दक्षनी अरावली और इसकी जो सरवचे चोटी है यानि कि अगर मैं बात करूँ कि दक्षनी अरावली की जो सरवचे चोटी है वो कौन सी है तो वो है दोस्तो गुरुशिकर ठीक है और इसकी उचाई है 1722 मिटर ठीक है दूसरे न 240 tapping दोस्तों में ऐपको एक बात से बताथा यह जो कोडिक आ इनको आप राजस्तां की कोडिक मतान लेना ठीक है राजस्तान में कुछ डिफरेंस हो सकता है लेकिन यह दक्षणी अरावलि की बात हुरी यह जो कि अरए पर बहली हो इसमें कोड़ शेंट उते New दक्षिने अरावली में सर्वोच्य चोटी है इसकी गुरुषिकर जिसकी उचाई 1722 मिटर है यह उगे अपनी दक्षिने अरावली अगर बात करे हैं अपन इसमें मद्दे अरावली की मद्दे अरावली है वो राजसमन्द से लेकर जैपूर तक फैली है इसमें अज मेरवाड़ा छेतर आ चुका है और सरवचे चोटी देखो दक्षिने अरावली की सबसे उची चोटी कौन सी थी तो गुरू सिकर जिसकी उचाई है कितनी तो दोस्तों 933 मिटर उसकी उचाई है उसके बाद में दोस्तों देखो तारागड तारागड की है 870 मिटर और नाग पाढ़ की है 795 मिटर ठीक है याद रखनेस को जो मद्ध्य अरावली की सबसे उची चोटी है वो कौनशी है तोड़ गड़ 933 मिटर मौराम जी ठीक है और तारागड है ये दोस्तों 870 मिटर इसकी उचाई है याद रखना कई बार दढ़के क्या कर देते हैं कि मद्ध्य अरावली की जो चोटी है वो तारागड बता द देते हैं तो दोस्तों तारागड नहीं है तोड़ गड़ है जिसकी उचाई है 933 मिटर है ठीक है इस कन्फिजन को आप सही कर लेना याद रखना इस चीज को उसके बाद में दोस्तों उत्री अरावली आती है और उत्री अरावली है ये दोस्तों जैपुर से लेके जो सरवचे चोटी है वो है रगुनात गड़ यानि कि अगर मैं बात करूँ परसंद पूछा जाए परिक्षा में कि मद्द अरावली की सबसे उची चोटी कौन सी है तो दोस्तों तोड़ गड़ उचाई कितनी है उसकी 933 मिटर दक्से अरावली की सबसे उची चोटी कौन सी है तो दोस्तों सबसे उची चोटी गुरु सी करें उचाई कितनी है 1722 मिटर अब मैं परसंद पूछता हूं आपको कि उत्री अरावली की सबसे उची चोटी कौन सी है तो दोस्तों वो है रगुनात गड़ उचाई कितनी है 1055 मिटर दोस्तों इसकी उचाई है उत्री अरा उत्री अरावली की तीसरी सबसे उची चोटी तो लो है लोगर्ल ठीक है जुन-जुन में पड़ता है एक इस्तान भी है बहुत अच्छा तो दोस्तों एक जार की कावन मिटर इसकी उचाई है ठीक है लोगर्ल का आचार है वो बहुत ही संदर होता है ठीक है तो जो यह ज्ल्य आते हैं याद रखना दोस्टों तो मैंने आपको अरावली के जो देल करने के लिए इसको तीना फ़र्टों में बाटा गया है दक्ष्ने अरावली मद्डे अरावली और उत्री अरावली आप सभी को पता चल गया होगा कि ये इसमें क्या क्या है ठीक है ग्यारा जी ले आते हैं दक्षिने अरावली में और पांच जी ले आते हैं उत्री अरावली में याद रखना ठीक है अब देखो आगे चलते हैं गुरू शिकर गुरू शिकर की अगर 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 बात करें तो दोस्तो यह हैं मद्दे भारत की सबसे उच्छी चोटी देखो इसमें मैं बात कर रहा था अरावली की तो अरावली की अगर मैं बात करता हूँ तो दक्सिनी अरावली की सबसे उची चोटी कोणशी है गुरू शिकर और दोस्तों इस लैंड को पढ़ना यह बहुत ज़्याद इंपोर्टेंट है यह मद्दे भारत की सबसे उची च दोस्तों यह अपना भारत है तीक है और इसमें जो मद्दे भारत है मद्दे भारत की अगर सबसे उची चोटी है तो वो कौन सी है तो वो है गुरू शिकर कौन सी है गुरू शिकर और दक्सिनी अरावली की सबसे उची चोटी तो वो भी गुरू शिकर है और राजस्तान क सबसे उचे चोटी तो वो भी गुरू सिखर है करनल जेमस्टोड ने इसे संतों का सिखर कहा है किसे संतों का सिखर कहा है तो गुरू सिखर को दोस्तों करनल जेमस्टोड ठीक है आदुनिक राजस्तान के इतियास के दोस्तों इनको गुरु माना गया है ठीक है जनक माना गया है आदुनिक राजस्तान के इतियास का जनक किसे माना गया है तो करनल जेम्टोड को इसको दोस्तों गोडे वाले बाबा की नाम से भी जानते है यह माउंट अबू परवत पर इस्तित है ठीक है यानि कि गुरु सिक तो गुरु सिकर के उपर एक छोटा सा मंदिर बना हुआ है ठीक है अनुमान जी का और पास में एक बड़ा सा गंटा लगा हुए और आप वहाँ से बैस नजारे देख सकते हैं और उच्छ नहीं है उपर ठीक है गुरु सिकर हम तो जा जाके दोस्तों बोर हो चुके थे वहाँ पर तो देखो यह माउंट आपू परवत पर है ठीक है और इसे करनल जैम्स टोड ने माउंट आपू यानि कि हिंदू आलपस कहा है यानि कि दोस्तों माउंट आपू को करनल जैम्स टोड ने क्या कहा है तो हि इंदू आलपस कहा है याद रखना देखो आगे चलते हैं दक्षनी अरावली को दो भगों में बाठा गया है दोस्तो देखो इतनी चीजे हैं वो आपको कोई भी टीटर नहीं पढ़ाता होगा और ना आपको इतनी डीटेल आपको देखने को मिलेगी ठीक है अगर आपने य चीजे जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ अगर आपने ये पढ़ लिया ना तो दोस्तो आप आरेस क्या आईस लेवल तक का एक्जान दे सकते हो इससे ठीक है आपको पता होगा आपने खुद ने पढ़ा है तो दोस्तो आपको खुद को पता चल रहा होगा कि ऐसे चीजे ह वो किताब में नहीं मिलती है चाहें आपको इसी किताब खरेद लेना दोस्तों, दक्षिने अरावली को दो भागों में बाटा गया है पहले तो अरावली को अपने तीन भागों में बाटा था ठीक है, एक, दो, तीन अब अपने जो दक्षिने अरावली है इसको यानिकि शिरोई से राजसमन तक फैली हुई थी इसको अपन ने दोस्तों दो भगों में बांट दिया है एक तो है इसमें आबू अरावली और एक है मेवाड अरावली ठीक है आबू अरावली का जो विस्तार है वो दोस्तों शिरोई में है और मेवाड अरावली का जो विस्तार है वो उदैपूर राजसमंद ठीक है उदैपूर राजसमंद ठीक है और इसकी सर्वोचे चोटी की अगर अपन बात करें मेवाड अरावली की तो इसकी सर्वोचे चोटी है जरगा जिसकी उंचाई है 1431 मिटर देखो समझी में आ गया दक्सिडी अरावली के अपन ने दो बागों बाटा आबो अरावली और मेवाड अरावली आबो अरावली का जो विस्तार है वो शिरोही में है ठीक है और इसकी सर्वोचे चोटे आपको सभी को पता है आप अरावली की सबसे उद्धा चोटी कौन सी है गुरू शिकर है और मेवाड अरावली की सबसे उच्छी चोटी है वो है जर्गा जिसकी उचाही है 1431 मिटर ठीक है मेवाड अरावली का जो विश्तार है वो उद्यपूर राजसमंद में विश्तरित है अब दोस्तों बात करते हैं राजस्तान में अरावली की सरवच्छे चोटी है तो आप सब इने एक ट्रिक भी सुनी होगी गुरू से दिल से जरा आस यह अपने एक ट्रिक सुनी होगी तो दोस्तों मैं आपको इसमें बता देता हूँ कि सबसे उच्छी चोटी क्या है कई बार लोग पन्फूज हो जाता है कि गुरू, शिकर, शेर, जर्गा, अचलगड, फिर दिलवाडा लेके आते हैं, ठीक है, तो दोस्तों याद रखना इस चीज को यह दिलवाडा है, यह बहुत ही ज़्यदा महत्वपून है, ठीक है, यहाँ पर यह दिलवाडा गा एक ज जील है, आप वहाँ भी जा सकते हैं, देखो, अरावली की सबसे उची चोटी है, वो कौन सी है, तो सबसे उची चोटी है, ट्रिक है, दोस्तों, गुरू, गुरू से, दिल से, ठीक है, गुरू से, दिल से, तो देखो, गुरू से क्या हो जाएक, गुरू सिकर, कहां पर प तो अगर उसकी जो जोड़े हैं तो दोस्तों उसकी उचाई है 5 मिटर तो 1727 मिटर भी अगर मंदिर की उचाई जोड़े तो 1727 मिटर होती है ठीक है फिर उसके बाद में जो अरावली की जो दूसरी सबसे उची चोटी है वो है सेर, गुरु से, सेर, ठीक है, ये सेर भी दोस्तो शिरोई में पड़ती है, पंद्रह सो से त्यानों मेटर इसकी उचाई है, फिर दोस्तो दिल से, एक दिलवाडा, ठीक है, दिलवाडा है, दिलवाडा, दोस्तो ये भी सिरोई में पड़ता है, माउंट अबु में, ठी मैंने भी आपको बताया था कि मेवाड अरावली के सबसे उच्छे चोटी कौन सी है तो वो है जर्गा इसकी उच्छाई 1431 मिटर है उद्यपूर में पढ़ती है दोस्तों ठीक है गुरू से दिल से जरा आस जरा ओगया जरगा आस से हो गया अचल गड़ शिरोई जिले में है 380 मिटर उचाई है इसकी कुंबा कुंबल गड़ है राजसमंद में ठीक है और इसकी उचाई है दोस्तो 1224 मेटर रगुनाथ गड़ मैंने भी आपको बताया था रगुनाथ गड़ है ये उत्री रावली की सबसे उची चोटी है रगुनाथ गड़ इसकी उचाई है 1055 मेटर सिकर जिले में पढ़ती ह है दोस्तो ये उसके बाद में रिशी रिशी का मतलब हुता है रिशी केस और ये शिरोई जिले में पढ़ता है और 1017 मिटर इसकी उचाई है देखो कास्य हो जाएगा कमलनाथ कमलनाथ है ये उदैपुर में पढ़ती है ये और इसकी उचाई है 1000 मिटर उसके बाद में सज्जन तो सज्जन गड़ है ये दोस्तो उदैपुर में पढ़ती है और 938 मिटर इसकी उचाई है मोर, मोराम जी टोटगड ये दोस्तो अजमेर में पढ़ती है इसकी उचाई है 934 मिटर खो, खो है ये दोस्तो जैपूर में पढ़ती है इसकी उचाई है 920 मिटर सास से सायरा हो जायगा, सायरा है ये उदैपूर में पढ़ती है इसकी उचाई है 900 मिटर तैसे हो जाएगा तारागड तारागड है ये अजमेर में पड़ता है और इसकी उचाई है आट सो तेंटर मिटर बोस से हो जायगा दोस्तों बोली से हो जायगा बिलाली और बिलाली है ये अलवर में पड़ती है इसकी उचाई है दोस्तों 775 मिटर इसकी उचाई है बिलाली की रोज रोज से हो जायगा दोस्तों रोजा बाकर और रोजा बाकर है ये दोस्तों जालोज में है और 730 मिटर इसकी उचाई है तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया इसमें जो अरावनी की जो परमुक्चोटियां थी उनके बारे में मैंने आपको दोस्तों इसमें बता दिया और रावनि को कितने भागों में बाटा गया है तीन भागों में ठिक है दक्षनिए रावनि मद्य्तर już फ्रीर बुटे तो मैंने आपको पूरा समिजो नहीं पर भी तोटडि ने कि तारागां मत कर देना दोस्तों एक जिंड़ा है मैंने आपके उसक्यूंचाई भी बताईए ठीक है घक्षनी अरावली के सबसे उची चोटी है गुरुशिकर और उत्री अरावली के सबसे उची चोटी है कौनसी रगुनात गर्जिस क्यूंचाई है ये 1000-500 मिटर कापर है वो तो वो सिक्कर जिले में है ठीक है तो मैंने करती है, वो कैसी है, ठीक है, सारी चीज़े बताऊंगा, रावली के बाए में, तो दोस्तों, आज अपनी साथवी कलास है, वो यही समापत होती है, कल से दोस्तों, एक कलास और स्टार्ट की जाएगी, देखते हैं, कौनसी स्टार्ट होती है, तो अरत्यारेस अकेडमी की और चैनल को सब्सक्राइब करें वेल आइकन को फ्रेश करें वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें जे हिंद जे भारत